Hello everyone, welcome to Saroj Mishra's YouTube channel. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। तो ये एक बहुत ही इंपॉर्टेंट अपडेट आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ इस वीडियो में। पीएचडी रूल्स जो है वो अब चेंज होंगे। UGC big update, UGC की ऑफिशियल वेबसाइट पर ड्राफ्ट आ चुकी है टोटल 18 या 19 पेजेस की, जो डेडिकेटेड है पीएचडी से के लिए। तो phd admission से लेके पीएचडी के जो ड्यूरेशन है और बाकी की सभी पीएचडी गाइड एटसेट्रा सभी के लिए रूल्स जो है नए अब लागू करने जा रही है UGC और उसकी ड्राफ्ट आ चुकी है। ये ड्राफ्ट इस पर सजेशंस मांगे गए हैं और जैसे ही वो सजेशंस वगैरह कंप्लीट होते हैं तो नई रेगुलेशन जारी की जाएगी जो कि, अ, 2022 पीएचडी रेगुलेशन के नाम से जानी जाएगी। तो आगे देखते हैं कि क्या अपडेट आ चुकी है ऑफिशियल वेबसाइट पर। तो, अ, कई सारे चेंजेस हो सकते हैं इसमें, दो तीन जो मैंने पॉइंट आउट किए वो मैं आपके साथ इस वीडियो में बहुत ही शॉर्ट ड्यूरेशन में कवर कर देती हूँ। सबसे पहले आपको आ जाना है ऑफिशियल वेबसाइट पे और नोटिस सेक्शन में आप चेक कर सकेंगे UGC public notice regarding inviting suggestions on draft University Grant Commission minimum standard and procedure for award of PhD degree regulations 2022। तो जैसा मैंने आपको कहा कि जैसे ये इम्प्लीमेंट हो जाएगा तो ये रेगुलेशन 2022 के नाम से जाना जाएगा। तो ये पब्लिक नोटिस छोड़ दें, ये इसमें सजेशन और इम्प्रूवमेंट, अ, इनवाइट किए गए हैं। यहाँ ड्राफ्ट रेगुलेशन में क्या मेंशन किया गया है, क्या-क्या चेंजेस हो सकते हैं, तो ये टोटल 18 पेजेस की है। तो क्या-क्या मैंने पॉइंट आउट किया, आपको अगर इसमें कुछ चेंजेस और भी नज़र आते हैं तो आप कमेंट सेक्शन में लिखें। तो जो सबसे, अ, पहली चीज़ नज़र आ रही है मुझे, duration of the programme. PhD programme shall be minimum duration of 2 years excluding course work and maximum of 6 years. तो पहले पीएचडी प्रोग्राम की जो मिनिमम ड्यूरेशन होती थी वो 3 साल और मैक्सिमम 5 इयर्स होती थी। अभी इसे, इसमें चेंजेस लाने की, अ, ये की जा रही है 2 years minimum and maximum 6 years. इसमें भी एक्सटेंशन दी जाएगी। अपर एज, अपर जो लिमिट है 6 इयर्स, इसमें चेंजेस लाए जा सकते हैं अगर, अ, ज़रूरत हुई, अगर कुछ ऐसे कंडीशंस हो हुए तो उसमें और 2 साल की रिलैक्सेशन अपर जो लिमिट है 6 इयर्स की उसमें दी जा सकती है। साथ ही साथ विमेन कैंडिडेट और पीडब्ल्यूडी कैंडिडेट्स जो हैं, जिनको 40% या मोर देन 40% डिसेबिलिटी है PWD candidates and women candidate किसी भी कैटेगरी के, उनके लिए उनको और 2 साल की रिलैक्सेशन दी जा सकती है। मीन 6 इयर्स तो हो गया अपर, अ, जो लिमिट है, इसमें और 2 साल की रिलैक्सेशन दी जा सकती है। मैटरनिटी लीव और चाइल्ड केयर लीव भी दी जाएगी 240 डेज़ की, once in entire duration of PhD for women candidates. तो ये एक चेंज है ड्यूरेशन में जो नज़र आ रहा है मुझे। और इसके बाद जो सबसे, अ, अलग चीज़ है प्रोसीजर ऑफ एडमिशन।
तो यहाँ पर प्रोसीजर ऑफ एडमिशन पहले की तरह आपको लगेगा, लेकिन इसमें कुछ चेंज आपको समझ आएगा। तो नेट को रखा गया है, या फिर आप नेट क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं या आप जेआरएफ क्वालिफाइड कैंडिडेट हैं या फिर आपने यूनिवर्सिटी की रिटन टेस्ट क्वालिफाई की है। तो इन तीनों केसेस में आपको पीएचडी में एडमिशन पहले भी मिलते थे और अभी भी वही रहेगा कि नेट के थ्रू या फिर आप जेआरएफ के थ्रू या फिर आप यूनिवर्सिटी की जो अपनी इंटरनल टेस्ट होती है उसके थ्रू आप एडमिशन ले सकते थे और अभी भी ले सकेंगे। बट चेंज आपको कहाँ पर नज़र आएगा कि पहले क्या होता था कि आ, फिक्स नहीं था, सारे हो सकता था कि कभी-कभी कई बार जैसे सेंट्रल यूनिवर्सिटीज़ में क्या हो जाता था, सारे के सारे सीट नेट जेआरएफ ऐसे कैंडिडेट से फिल हो जाते थे, तो जो नॉर्मल अपने कैंडिडेट है विदाउट नेट वाले उनको फिर जगह नहीं मिल पाती थी। बट अभी उन्होंने कर दिया कि सिक्सटी परसेंट होगा नेट जेआरएफ के थ्रू और forty percent through the university slash common entrance test. तो ये फिक्स कर दिया कि फोर्टी परसेंट जो कैंडिडेट हैं वो टेस्ट के थ्रू ही आएंगे। तो अब वो जो पहले प्रॉब्लम होती थी कि सारे सीट नेट जेआरएफ वाले कैंडिडेट को चले जाते थे या फिर एमफिल वाले कैंडिडेट्स को चले जाते थे, वो यहाँ पे रेस्ट्रिक्ट हो जाएगी कि नहीं, फोर्टी परसेंट जो कैंडिडेट एग्ज़ाम क्वालिफाई करेंगे यूनिवर्सिटी की या फिर एनटीए उसके लिए अलग से एग्ज़ाम कर, कंडक्ट कराती है जैसे कि जेएनयू वगैरह की, तो फोर्टी परसेंट वहाँ से आएंगे प्योर और बाकी के सिक्सटी परसेंट नेट जेआरएफ से। तो ये हो जाएगा, बाइफर्केशन हो जाएगी। तो इससे ऐसा हो जाएगा कि नॉर्मल कैंडिडेट जो प्लेन मास्टर्स डिग्री के साथ आते हैं उनको भी यहाँ पर बिल्कुल अपॉर्चुनिटी मिलने वाली है एडमिशन की। तो ये एक दो बड़े मेजर चेंजेस हैं जो मुझे यहाँ पर नज़र आए। पीएचडी गाइड के तौर पे प्रोफेसर, कोई भी रेगुलर प्रोफेसर या associate professor, regular regular professor या एसोसिएट प्रोफेसर जिन्होंने एटलीस्ट पाँच research publication peer review journal में या रेफरेड जर्नल में अपनी पब्लिश की हुई है, वो आपके गाइड बन सकेंगे। और मैंने लोकेट नहीं किया है, लेकिन जहाँ तक मुझे लग रहा है कि एमफिल को कम्प्लीटली बंद कर दिया जाएगा और जो ऑलरेडी रनिंग में है या उनके लिए कुछ इंटीग्रेटेड प्रोग्राम बनाया जाएगा, और लेकिन जो अब नए एमफिल एडमिशन्स होंगे उन पे फुल स्टॉप होगी। तो ये पॉइंट मैंने चेक नहीं किया, लेकिन मैंने कहीं और पढ़ा कि एमफिल कम्प्लीटली, तो ये इसमें चेक करना है। तो बेसिकली बाकी चीज़ें मैंने आपके लिए कवर कर दी। अगर आपको इसमें से कोई चेंजेस समझ आते हैं या आपने और भी कुछ रेगुलेशन को पढ़ा और आपको कुछ और भी नज़र आती है चीज़ें, तो मुझे बताएं, मैं एक और फ्रेश वीडियो आप सभी के लिए बनाऊंगी। आप सबको best wishes, thank you very much.